एक थ्रिलर फिल्म में एंड तक आते आते चीजें इतनी अचानक से खुलती है कि फिल्म खत्म होने के चंद मिनटों में गणित करना मुश्किल हो जाता है कि क्या ये फिल्म अपने सभी सवालों के जवाब दे पाती है या फिर नहीं। फिल्म chor nikal ke bhaaga जितने धागों के सिरे आपको दिखाती है, अंत तक आकर उन्हें कहाँ जोड़ती है, आइए जानते हैं इस एक्सप्लेनेशन से। तो वीडियो को शुरू करते हैं और अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और इसी तरह की वीडियोस पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा ताकि आपको इसी तरह के लेटेस्ट और फ्रेश कंटेंट मिलते रहे। तो फिल्म की शुरुआत होती है कुल्लू एयरपोर्ट से, जहां हमें प्रेजेंट के सीन में अंकित सेठी को दिखाया जाता है जो कि अलबरकत से इंडिया आ रहा था, पर यहां हमें उसे कुल्लू एयरपोर्ट पर देखते हैं जहां कुछ पुलिस वालों से पूछताछ कर रहे थे और ये सीन यहीं पर कट होता है। अब इस फ्लाइट के आठ घंटे पहले का सीन दिखाया जाता है जहां पर हम कुछ लोगों को अलबरकत से इंडिया जाने के लिए एयरपोर्ट पर आते हुए देखते हैं। यहीं पर हम नेहा और विनीता नाम की दो फ्लाइट अटेंडेंट को भी देख पाते हैं। अब आगे नेहा और विनीता सभी पैसेंजर्स के स्वागत के लिए खड़ी थी और यहीं पर जब नेहा एक औरत के पास एक बच्चा देखती है तो उसे अपना पास्ट याद आ जाता है, जिसके बाद कहानी आठ महीने पीछे जाती है जहां हम अंकित को एक फ्लाइट में देखते हैं और उसी फ्लाइट में नेहा अटेंडेंट थी। यहीं पर नेहा अंकित को खाना सर्व करती है और अंकित को नेहा बहुत अच्छी लग जाती है। तब अंकित नेहा के पास जाता है और उसे आज रात उसके साथ डिनर करने का पूछता है, पर नेहा उससे कहती है कि आज उसके कुछ प्लान है, वो नहीं आ सकती। जिसके बाद हम नेहा और विनीता को एक क्लब में देखते हैं जहां पर वो ड्रिंक कर रहे थे और खूब इंजॉय भी कर रहे थे और यहीं पर वो लोग अंकित को देखते हैं। फिर अंकित नेहा से बात करने की कोशिश करता है, पर नेहा यहाँ भी अंकित से बात नहीं करती है। जिसके बाद नेहा और उसकी फ्रेंड्स जब अपने घर जा रहे होते हैं तो बीच रास्ते में ही उनकी कार खराब हो जाती है, पर यहाँ से अंकित भी जा रहा होता है तो वो उन्हें लिफ्ट देता है और आखिर में नेहा उसे thanks भी कहती है और जिसके बाद से ही उनके बीच बात होना स्टार्ट हो जाती है और साथ में काफ़ी टाइम भी स्पेंड करना शुरू कर देते हैं और आगे जाके वो दोनों एक दूसरे से प्यार भी करने लगते हैं। उनके बीच सब कुछ ठीक चल रहा होता है और फिर कुछ महीनों के बाद एक सुबह नेहा अंकित को बताती है कि वो प्रेग्नेंट हो गई है और नेहा काफ़ी डर भी रही थी, पर अंकित यहाँ पर नेहा को शादी के लिए प्रपोज कर देता है और सब कुछ ठीक कर देता है, जिससे कि नेहा भी खुश हो जाती है। दोनों एक दूसरे के बारे में सब कुछ जानते थे और एक दिन जब दोनों बाहर खाना खाने के लिए जाते हैं तब अंकित के पास कुछ लोगों का कॉल आता है। वो लोग यहाँ पर अंकित को गंदी गंदी गालियाँ दे रहे थे, जिसके बाद वो लोग अंकित को बाहर बुलाते हैं जो कि अंकित के साथ बदतमीजी भी कर रहे थे। तब नेहा अंकित से पूछती है कि आखिर तुम मुझसे क्या क्या छुपा रहे हो, उसे सब कुछ जानना है। तब अंकित नेहा को बताता है कि दो साल पहले उसकी खुद की एक डायमंड इंश्योरेंस कंपनी थी, लेकिन उसके एक एम्प्लॉय ने उसकी कंपनी से 20 करोड़ के हीरे रिप्लेस कर दिए और अब उन्हें देने के लिए मेरे पास पैसे भी नहीं हैं, इसलिए वो चाहते हैं कि मैं खुद की ही कंपनी से हीरे की चोरी करूं। जिस पर कि नेहा उसे बताती है कि तुम जानना चाहते थे कि आखिर मेरे साथ पास्ट में क्या हुआ है, तो वो उसे बताती है कि मेरे पापा अंडरवर्ल्ड में पैसा हैंडल करते थे, लेकिन एक दिन पैसों की गड़बड़ी के कारण अचानक से उन लोगों ने मेरे पिता पर हमला कर दिया। यहाँ पर मैं उन्हीं के साथ थी, लेकिन वो लोग पीछे आए और उन्होंने मेरे पिता को मेरे ही सामने गोली मार दी और एक गोली मुझे छूते हुए भी चली गई और उस दिन से मैंने ठान लिया था कि आगे मैं ऐसा कुछ भी नहीं होने दूंगी। जिसके बाद कहानी प्रेजेंट में आती है, जहां पर कि हम अंकित को देखते हैं, जिसके पास भगत नाम के आदमी ने ओपन डायमंड सूटकेस का पासकोड भेजा था और ये कोड वो यहाँ पर नेहा को भी बताता है। जिसके बाद कहानी कुछ दिन पहले शिफ्ट होती है, जहाँ पर हम अल बरकत में कुछ लोगों को देख पाते हैं और अंकित इन्हीं लोगों के साथ काम किया करता है। और हाल फिलहाल में वो 120 करोड़ के हीरे के बारे में बात कर रहे थे कि उन्हें इस हीरे से सजे मोबाइल को किसी भी हालत में इंडिया भेजना होगा। उसके लिए ये लोग सारी तैयारियां कर लेते हैं, एक सूटकेस भी तैयार कर लेते हैं जिसमें कि पासकोड डला हुआ था। उस मोबाइल में एक सिम भी डली हुई थी। अगर उस मोबाइल से कोई छेड़छाड़ करेगा तो तुरंत ही इन लोगों को मालूम चल जाएगा कि उस मोबाइल से किसी ने छेड़छाड़ की है। जिसके बाद अंकित भगत के पास जाता है। दरअसल भगत से वो पासकोड चाहता था और वो पासकोड सिर्फ उसी को मालूम था और अंकित जानता है कि भगत वो पासकोड उसे दे सकता है, इसलिए वो उसे थोड़ी नजदीकियां बढ़ाता है। तब भगत उसे पासकोड तो बता देता है, साथ ही वो उसे उस कुरियर के बारे में भी बता देता है जो कि उस मोबाइल को इंडिया ले जाने वाला था। तब प्रेजेंट में अंकित ये सारी बातें नेहा को बताता है और वो उसे उस कुरियर की फोटो भी दिखाता है जो कि इन हीरो को इंडिया ले जाने वाला था। उन्हें इस कुरियर को किसी भी हालत में इसी फ्लाइट में ढूंढना है और वो लोग ढूंढना भी शुरू कर देते हैं। लेकिन तभी यहाँ पर अंकित को मालूम चलता है कि वो कुरियर तो इस फ्लाइट में है ही नहीं। लास्ट मोमेंट में उन लोगों ने कुरियर को चेंज कर दिया था। तो अब प्रॉब्लम ये है कि इतने सारे लोगों में कुरियर कोई भी हो सकता है, पर उस कुरियर को ढूंढना बहुत ज़्यादा जरूरी है। इसलिए अंकित नेहा के पास जाता है। वो उससे कहता है कि वो कुरियर इसी फ्लाइट में है, वो कोई भी हो सकता है और वही हमें पता लगाना है। साथ ही यहाँ पर अंकित नेहा से कहता है कि वो कुरियर इस फ्लाइट का ना तो कुछ खाएगा और ना ही कुछ पिएगा और उसका सिर्फ तुम ही पता लगा सकती हो। इसलिए एक एक पैसेंजर के पास जब नेहा खाना वगैरह का पूछ रही होती है तो इन्हीं पैसेंजर में एक आदमी ऐसा भी था जो ना तो कुछ खाता है और ना ही कुछ पीता है, यहाँ तक कि वो तो पानी पीने से तक मना कर देता है। ये देखकर नेहा समझ जाती है कि यही आदमी है और वो अंकित को इशारा करके बता देती है। लेकिन अब प्रॉब्लम ये है कि आखिर उस इंसान को कैसे बेहोश किया जाए, क्योंकि वो ना तो कुछ खा रहा है और ना ही कुछ पी रहा है। जिस पर कि अंकित नेहा से कहता है कि उसे किसी भी हालत में अंदर लेकर आओ, जिसके बाद हम उसे बेहोश कर देंगे। तो यहाँ पर नेहा किसी तरह से उसके ऊपर कुछ गिरा देती है, जिससे कि उसे वॉशरूम के लिए भेजा जाता है और इसी का फायदा उठाकर अंकित तुरंत ही उसके पीछे जाता है उसे बेहोश करने के लिए। लेकिन तभी आता है फिल्म में एक ट्विस्ट और एक नकाबपोश आदमी उनकी तरफ गन लेते हुए आता है और यहाँ पर वो चिल्लाता है कि ये प्लेन हाईजैक हो चुका है। और ये देखकर तो अंकित के पूरी तरह से तोते उड़ जाते हैं। जिन लोगों ने ये प्लेन हाईजैक किया है वो तीन लोग हैं और वो यहाँ पर सभी लोगों को बंदी बना लेते हैं, क्योंकि उनके पास गन भी थी।
और इस बारे में अलबरकत के कंट्रोल रूम में भी पता चल जाता है कि अलबरकत वाली फ्लाइट हाईजैक हो चुकी है। तो जैसे ही उन तीन लोगों ने इस फ्लाइट को हाईजैक किया तो सबसे पहले वो लोग यहाँ पर फ्लाइट मार्शल के बारे में पूछते हैं। सबसे पहले वो लोग फ्लाइट मार्शल के हाथों को बांधते हैं ताकि वो कुछ कर ना पाए, और तभी एक आदमी इन हाईजैकर्स के ऊपर हमला कर देता है, लेकिन वो लोग यहाँ पर उस आदमी को बेरहमी से मारने लगते हैं, जिससे कि प्लेन के सभी लोग बुरी तरह से डर जाते हैं और अब वो चुपचाप शांति से बैठे हुए थे। और यहाँ पर वो हाईजैकर्स फ्री कश्मीर के नारे भी लगा रहे होते हैं, जिसके बाद इन्हीं में से एक हाईजैकर्स नेहा के ऊपर गन तान कर पायलट से कहता है कि उन्हें ये फ्लाइट कुल्लू की तरफ मोड़नी होगी। और फ्लाइट हाईजैक वाली बात सारे बड़े ऑफिसर को मालूम चल चुकी थी और डायमंड कंपनी के लोग तुरंत ही भगत को कुल्लू भेजते हैं, जिसके बाद कहानी पास्ट में पहुंचती है, जहां पर कि हम अंकित और नेहा को शॉपिंग करते हुए देख पाते हैं। तभी यहाँ पर अंकित के पास एक कॉल आता है और वो अंकित से पैसे के बारे में पूछते हैं, लेकिन अंकित उनसे कहता है कि उसके पास पैसे नहीं हैं। और जब वो इस मॉल से बाहर जाते हैं तो बाहर जाते ही वो लोग अंकित को मारना शुरू कर देते हैं और उन्हीं में से एक आदमी यहाँ पर नेहा के पेट में लात मार देता है, जिससे कि उसे बहुत ज़्यादा दर्द होता है। और आगे जाकर हॉस्पिटल में हमें पता चलता है कि नेहा ने अपना बच्चा खो दिया, जिसके बाद वो दोनों ही बहुत ज़्यादा रोते हैं। नेहा यहाँ पर खुद को संभाल नहीं पा रही थी, लेकिन तभी यहाँ पर अंकित के पास उन्हीं लोगों का वापस कॉल आता है। वो लोग फिर से पैसे के बारे में बोल रहे होते हैं और यहाँ पर नेहा अंकित से कहती है कि वो लोग हीरे की चोरी करेंगे, क्योंकि ये लोग हमारा ऐसा पीछा नहीं छोड़ने वाले, हमें उन हीरो की चोरी करना ही होगा। जिसके बाद कहानी प्रेजेंट में आती है, जहां पर कि अंकित अस्थमा का बहाना बनाने लगता है। उसे बहुत जोर से सांसें चढ़ने लगती है, इसलिए उसे पंप लेने के लिए भेजा जाता है, लेकिन उसी बहाने वो उस कुरियर के बैग को चेक करने लगता है जिसमें कि वो हीरे वाला मोबाइल रखा है, और वो यहाँ पर उस सूटकेस को ढूंढ लेता है। पासकोड डालने पर वो खुल भी जाता है, लेकिन अचानक से पीछे एक हाईजैकर आ जाता है। तब अंकित उस मोबाइल को उसी बैग में छिपा देता है। यहाँ पर वो हाईजैकर अंकित से कहता है कि तू तो यहाँ पर बैठा ही नहीं था, तो फिर यहाँ पर क्या कर रहा है? और एकदम से उसकी सांसें चढ़ने भी बंद हो गई। आखिर ये सब कुछ कैसे? हाईजैकर को थोड़ा अजीब लग रहा था, इसलिए वो यहाँ पर अंकित के मुंह पर एक जोरदार पंच दे मारता है, जिससे कि अंकित का मुंह पूरा लालम लाल हो जाता है। फिर उसे वापस लाकर सीट पर बिठाला जाता है, जहां पर उसकी नाक से काफी ज्यादा ब्लीडिंग हो रही थी। यहाँ पर फर्स्ट एड लेकर नेहा उसके पास आती है और पट्टी वगैरह करती है। और यहीं पर अंकित नेहा को सब कुछ बता देता है कि वो सूटकेस बिजनेस क्लास में रखा हुआ है, लेकिन अंकित के नाक से काफी ज्यादा ब्लीडिंग हो रही थी, इसलिए उसे वॉशरूम में भेजा जाता है, जहां पर कि नेहा को बताता है कि बिजनेस क्लास में एक जगह पर वो सूटकेस रखा हुआ है, पासकोड उसके पास है ही, तो उसे कोई भी बहाना करके वहां तक जाना है और वहां से मोबाइल निकाल कर उसकी जगह पर नकली मोबाइल रखना है। लेकिन ये इतना आसान नहीं है, नेहा जानती है, इसलिए वो अंकित से कहती है कि ये बहुत हाई रिस्क होगा। यहाँ कुल्लू में सारे ऑफिसर्स आ चुके थे, क्योंकि वो फ्लाइट बस कुछ ही देर में कुल्लू एयरपोर्ट पर आने वाली थी। जिसके बाद वो हाईजैकर्स ऑफिसरों से नेगोशिएट करना शुरू करते हैं। इसी का मौका देखकर अंकित तुरंत ही बिजनेस क्लास में जाता है, वहां से वो हीरे वाला मोबाइल निकालता है और उसकी जगह पर दूसरा नकली मोबाइल रख देता है। लेकिन तभी उन्हीं में से एक हाईजैकर अंकित के पास आ जाता है और अब वो हाईजैकर आखिर ये जानना चाहता है कि आखिर अंकित बार बार बिजनेस क्लास में क्यों आ रहा है, इसलिए वो उसके बैग को चेक करता है और उसके बैग में से हीरे वाला मोबाइल दिखता है। इससे पहले कि वो अपने दो साथी को बता पाता, अंकित उसे मारने की कोशिश करता है और इसी अफरा तफरी में एक गोली उस हाईजैकर को लग जाती है, जिससे कि उसकी वहीं पर मौत हो जाती है। जिसके बाद वो दोनों हाईजैकर यहाँ पर आते हैं और वो अंकित को बहुत बेरहमी से मारकर टॉयलेट की तरफ ले जाते हैं। लेकिन तभी हम देखते हैं कि कैप्टन मार्शल ने अपने हाथ किसी तरह से छुड़ा लिए हैं। वो यहाँ पर उस हाईजैकर की गन को उठाता है और उन दोनों हाईजैकर को फ्लाइट मार्शल गोली मारकर उन्हें वहीं पर मार देता है। जिसके बाद फ्लाइट मार्शल ये सारी बातें कुल्लू के ऑफिसरों को बताता है कि उसने तीनों हाईजैकर्स को मार दिया है और अब सभी लोग सेफ हैं। लेकिन जब फ्लाइट मार्शल अंकित के पास जाता है जो कि टॉयलेट में था, क्योंकि उन हाईजैकर्स ने अंकित को वहां पर बंदी बनाकर रखा था, और जब फ्लाइट मार्शल उसे देखते हैं तो उनके तोते उड़ जाते हैं, क्योंकि अंकित की छाती पर बॉम्ब लगा हुआ था। ये देखकर वो तुरंत ही सभी लोगों को बताता है कि सभी लोग अपनी अपनी जगह पर ही रहे क्योंकि फ्लाइट में बॉम्ब है, और वो ये बात ऑफिसर शेख को भी बता देता है। जिसके बाद सभी लोगों को आराम से उस फ्लाइट से बाहर निकाला जाता है। लेकिन इन्हीं पैसेंजर में एक आदमी ऐसा भी था जो कि पूरे रास्ते भर सोता हुआ आया। यहाँ पर अटेंडेंट विनीता उसे किसी तरह उठाने की कोशिश करती है और उसे भी बाहर भेजा जाता है। लेकिन तभी यहाँ पर बॉम्ब स्क्वाड आ जाती है जो कि तुरंत ही अंकित के पास जाते हैं और यहाँ मीडिया में भी सभी लोगों को बता दिया जाता है कि जो प्लेन हाईजैक हुआ था वहां पर तीन हाईजैकर्स को मार दिया गया है और अब सभी पैसेंजर्स पूरी तरह से सेफ हैं। यहाँ पर वो बॉम्ब स्क्वाड जब अंकित के ऊपर से बॉम्ब निकाल रहे होते हैं तो तब उन्हें पता चलता है कि ये बॉम्ब दरअसल में एक फेक बॉम्ब है। जिसके बाद अंकित तुरंत ही उस कुरियर के सूटकेस के पास जाता है जहां पर कि वो हीरे वाला मोबाइल उठाता है और बाहर आता है। बाहर उसे नेहा मिलती है और नेहा को वो कहता है कि वो इस मोबाइल को देने के लिए जा रहा है क्योंकि भगत कुल्लू एयरपोर्ट पर उसका इंतजार कर रहा है। तो कुल्लू एयरपोर्ट पर भगत यहाँ पर अंकित को मिलता है। यहाँ पर अंकित भगत को वो मोबाइल देता है और जब पुलिस वाले प्लेन में होते हैं तो एक और शॉकिंग न्यूज बाहर निकल कर आती है और पुलिस वाले शेख को बताते हैं कि जिन तीन हाईजैकर्स को मारा गया था उनकी बॉडी प्लेन में नहीं है। ये देखने के बाद तो तुरंत ही शेख पूरे के पूरे कुल्लू टर्मिनल को बंद कर देता है और फिर वो सभी लोग भानु यादव को ढूंढने लगते हैं जो कि इस फ्लाइट का फ्लाइट मार्शल था, क्योंकि भानु यादव ने ही उन तीनों हाईजैकर्स को उस फ्लाइट में मारा था, इसलिए वो लोग भानु यादव को ढूंढने लगते हैं। और तभी हमें मालूम पड़ता है कि जो आदमी सो रहा है वही आदमी भानु यादव है। ऑफिसर शेख तुरंत ही भानु यादव के पास जाता है और उससे पूछताछ करना शुरू कर देता है, जिस पर कि भानु यादव बताता है कि जब से वो फ्लाइट में बैठा है तब से वो सो ही रहा है, तो उसे कुछ भी नहीं मालूम है। और यहाँ हमें मालूम चलता है कि फ्लाइट में दरअसल में एक नकली फ्लाइट मार्शल था और उसने ही उन तीन लोगों को मारा था और वो यहाँ से चुपचाप जा चुका है, जिसका नाम शुभांशु है। वैसे तो इस टर्मिनल से किसी को भी जाने की आज्ञा नहीं थी, लेकिन वो वर्दी के गेटअप में था, इसलिए शुभांशु को वो लोग नहीं रोक पाए। तब ऑफिसर शेख पुलिस वाले से कहता है कि नकली फ्लाइट मार्शल यहाँ से जा चुका है, ठीक है, लेकिन वो तीन हाईजैकर्स जो कि उस फ्लाइट में मारे गए थे वो भी यहीं पर है, इसलिए किसी भी हालत में हमें उन तीनों को ढूंढना होगा। यहाँ भगत के पास वो हीरे वाला मोबाइल आ चुका था और भगत के पास यहाँ पर एक डायमंड एक्सपर्ट भी था जो कि उन डायमंड्स को चेक कर रहा होता है और यहाँ पर उन्हें मालूम चलता है कि दरअसल में ये डायमंड्स नकली है। तब भगत तुरंत ही अंकित को अपने रूम में लाता है और वो उसे मारता है और कहता है कि तुम मुझे बेवकूफ बना रहे हो क्योंकि ये डायमंड्स नकली है। लेकिन अंकित उसे विश्वास दिलाता है कि उसने कुछ भी नहीं किया है, उसने जैसा कहा था उसने वैसे ही डायमंड्स की चोरी की। लेकिन अब अंकित को समझ नहीं आ रहा था कि आखिर ऐसा कैसे हुआ। वो तुरंत ही नेहा के पास जाता है और वो नेहा से कहता है कि डायमंड्स के बारे में सिर्फ तुम्हें और मुझे मालूम था, तो आखिर वो डायमंड्स कहाँ गए। और साथ ही यहाँ पर अंकित नेहा को ये भी बता देता है कि उसने तुम्हारा यूज किया क्योंकि मैं तुम्हारे जैसी लड़कियों को मुंह भी नहीं लगाता हूँ। पर नेहा के हाव भाव से हम ये जान पाते हैं कि शायद नेहा ये सारी बातें पहले से ही जानती है, जिसके बाद कहानी फ्लैशबैक में चली जाती है जहां पर कि नेहा के मोबाइल में एक रिकॉर्डिंग थी जो कि शुभांशु ने भेजी थी। और जब नेहा और अंकित को वो लोग मारने के लिए आए थे तब वो शुभांशु से ही बात कर रही थी और शुभांशु ने ये सारी बातें रिकॉर्ड कर ली थी। और जो लोग अंकित और नेहा को मारने के लिए आए थे दरअसल में ये लोग अंकित के ही लोग हैं। और यहाँ पर अंकित एक आदमी से ये भी कह रहा था कि उसे लड़की को नहीं मारना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर वो आदमी अंकित से सॉरी सर कहता है और ये सारी बातें नेहा के मोबाइल में रिकॉर्ड हो गई थी। तो हॉस्पिटल से निकलते ही यहाँ पर नेहा अंकित का पीछा करने लगती है। वो तुरंत ही उन गुंडों के पास पहुंचता है जहाँ पर कि अंकित उन्हें मार रहा होता है। वो उनसे कहता है कि उन्हें लड़कियों को नहीं मारना चाहिए था, जिस पर कि वो आदमी अंकित से कहता है कि तुम्हारा बच्चा भी मर गया और नेहा चोरी के लिए भी मान गई, इससे अच्छा क्या हो सकता है। लेकिन ये सारी बातें नेहा बाहर खड़ी होकर सुन रही होती है। यहाँ से निकलने के बाद अंकित अपनी गर्लफ्रेंड के पास जाता है जहां पर कि वो अपनी गर्लफ्रेंड को बताता है कि नेहा चोरी के लिए मान गई है। और जब वो इस होटल में रोमांस कर रहे थे तो उन्हें रोमांस करते हुए नेहा देख लेती है और ये देखकर नेहा पूरी तरह से शॉक्ड रह जाती है। उसका दिल टूट जाता है क्योंकि अंकित ने उसका यूज किया है सिर्फ इस चोरी के लिए। ये देखकर नेहा का दिमाग पूरी तरह से खराब हो जाता है। वो तुरंत ही शुभांशु के पास कॉल करती है और उससे कहती है कि उसे एक काम करवाना है, जिसके बाद वो लोग इस चोरी के लिए प्लान बनाना शुरू कर देते हैं। वहां अंकित अपना एक अलग प्लान बना रहा होता है और यहाँ शुभांशु और नेहा अपना एक अलग प्लान बना रहे होते हैं। नेहा यहाँ पर शुभांशु से कहती है कि उन्हें सिर्फ इन डायमंड्स की चोरी नहीं करनी है, बल्कि उन्हें अंकित को सबक भी सिखाना है। इसलिए फ्लाइट में अंकित को बेरहमी से मारा गया था। यहाँ ऑफिसर शेख सभी लोगों से पूछताछ कर रहा होता है, जिनमें वो सबसे पहले भानु यादव फ्लाइट मार्शल से बात करता है। यहाँ पर वो उससे पूछता है कि आखिर वो बेहोश कैसे हुआ। तो भानु यादव यहाँ पर ऑफिसर शेख को बताता है कि विनीता नाम की अटेंडेंट उसके पास जूस लेकर आई थी और उसे पीने के बाद उसे कुछ भी याद नहीं है। तब यहाँ पर विनीता को बुलाया जाता है। दरअसल उस जूस के लिए नेहा को ऑर्डर किया गया था, लेकिन नेहा बिजी थी, इसलिए विनीता को ये जूस सर्व करना पड़ा था। यहीं पर एक ऐसा आदमी था जो कि उन हाईजैकर से लड़ रहा था और उसकी जमकर धुलाई भी हुई थी। वो यहाँ पर ऑफिसर शेख को बताता है कि वो हाईजैकर से लड़ रहा था, उसे ऐसा लग रहा था कि शायद पैसेंजर्स उसकी मदद करेंगे, लेकिन किसी ने भी उसकी कोई मदद नहीं की। और कुछ लोगों से पूछताछ करने के बाद ऑफिसर शेख को ये बात भी मालूम चली कि उन्हीं में से एक लड़का ऐसा भी था जो कि बार बार बिजनेस क्लास में जाने के लिए उतारू हो रहा था, इसलिए तुरंत ही यहाँ पर अंकित को बुलाया जाता है। उससे पूछताछ की जाती है कि आखिर वो बार बार बिजनेस क्लास में क्यों जा रहा था, जिस पर कि वो उन्हें बताता है कि उसका मील का कुछ प्रॉब्लम था और वो बस उन्हें ही सॉर्ट आउट कर रहा था। जिसके बाद हम देखते हैं उन तीन हाईजैकर्स को बारी बारी से उन तीनों से पूछताछ की जाती है। यहाँ पर उनके पूछताछ के द्वारा ऑफिसर शेख को कुछ भी मालूम नहीं चलता है, लेकिन आखिरी वाले जब हाईजैकर से पूछताछ की जा रही थी तो यहाँ पर ऑफिसर शेख उससे पूछते हैं कि तुम्हारे बाजू में कौन बैठा था, लेकिन उस आदमी को कुछ भी याद नहीं था। यहाँ पर ऑफिसर शेख को उस पर पूरी तरह से शक होता है। वो उससे पूछते हैं कि क्या इस फ्लाइट में तुम्हें किसी ने देखा है, जिस पर कि वो हाईजैकर नेहा की तरफ उंगली बताते हुए कहता है कि उन्होंने देखा था। नेहा समझ जाती है कि कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होने वाली है, इसलिए वो तुरंत ही उस नेता के पास कॉल करती है जिसने कि हाल ही में ये बयान दिया है कि सारे हाईजैकर्स को मार दिया गया है और सारे पैसेंजर सेफ है। और साथ ही नेहा उनसे ये भी कहती है कि क्या होगा जब वो मीडिया को उनके डायमंड के स्मगलिंग के बारे में बता देगी, लेकिन उन्हें विश्वास नहीं हो रहा था। तब यहाँ पर नेहा उन्हें पासकोड भेजती है, जिससे कि उन्हें पूरी तरह से यकीन हो जाता है। जिसके बाद ऑफिसर शेख यहाँ पर नेहा से पूछताछ करना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर ऑफिसर शेख नेहा से कहते हैं कि जो जूस तुमने बनाया था उसे विनीता को सर्व करना पड़ा था, लेकिन उस जूस में ऐसा क्या था कि भानु यादव पूरी फ्लाइट पर नहीं उठा। और ऑफिसर शेख नेहा से ये भी कहते हैं कि पूछताछ के दौरान उसे ये भी मालूम चल गया है कि शुभांशु और तुम्हारी ये सारी प्लानिंग थी, लेकिन वो दोनों बात कर ही रहे होते हैं कि तभी यहाँ पर ऑफिसर शेख के पास उसी नेता का कॉल आता है और वो यहाँ पर सारे पैसेंजर्स को यहाँ से जाने का ऑर्डर दे देते हैं। अब ना चाहते हुए भी ऑफिसर शेख को उनकी बात माननी ही पड़ती है और सारे पैसेंजर्स को इस टर्मिनल से जाने के लिए कह दिया जाता है। जाते जाते यहाँ पर अंकित नेहा से मिलता है। दरअसल अंकित को मालूम चल गया है कि ये सारी प्लानिंग नेहा की थी और वो मोबाइल नेहा के पास ही है। और वो दोनों जब बात कर ही रहे होते हैं कि तभी अचानक से कुछ लोग यहाँ पर अंकित को अपने साथ ले जा लेते हैं और आखिर में टर्मिनल में जितने भी पैसेंजर थे उन सारे पैसेंजर्स को छोड़ दिया जाता है। जिसके बाद नेहा की प्लानिंग बताई जाती है कि आखिर उन लोगों ने इस चोरी को कैसे कंप्लीट किया। भानु यादव को उन लोगों ने बेहोश किया था जूस के द्वारा और प्लेन में गन ले जाना नामुमकिन था, इसलिए प्लेन में ही नकली गन बनाई गई। और उन्हीं की टीम में एक ऐसा आदमी भी था जिसे कि सिर्फ पिटने के लिए रखा गया था।
ताकि सारे पैसेंजर्स इन लोगों से डर जाए। और रही बात कि आखिर प्लेन में बम को क्यों फिट किया गया, तो यहाँ पर नेहा उनको बताती है कि हमें इस बॉम्ब से 20 मिनट एक्स्ट्रा समय मिल जाएगा और जो तीन हाईजैकर्स को गोली लगी होती है वो सारे उन्हीं 20 मिनट में पैसेंजर्स के साथ शामिल हो जाते हैं। तो इस तरह से नेहा ने ये चोरी कंप्लीट की और यहाँ पर उसने अंकित को सबक भी सिखाया। यहाँ पर अंकित और भगत की वो लोग बहुत बुरी तरह से खातिरदारी कर रहे होते हैं। अंकित समझ चुका था कि ये सारी प्लानिंग नेहा की थी। और फिर आगे सीन में हम अंकित को देखते हैं जो कि हॉस्पिटल में था। हॉस्पिटल में ही उसके पास नेहा आती है और नेहा उसे कहती है कि तुम तो कह रहे थे कि मेरी जैसी लड़कियों के ऊपर तुम थूको भी ना, लेकिन उसे ये सब कुछ पहले से ही मालूम था। जिसके बाद नेहा एक फ्लाइट में बैठकर कहीं दूर चली जाती है और कुछ महीनों के बाद अंकित नेहा के पास कॉल करता है और वो उससे कहता है कि वो वापस आ गया है। तो दोस्तों, chor nikal ke bhaaga महान फिल्म नहीं है, ना ये बुरी फिल्म है, ये इनके बीच झूलती है। मगर एक पक्ष की ओर झुकाना भी हो तो कहेंगे कि ये एक औसत से ऊपर की फिल्म है। फिल्म सिर्फ अपने थ्रिलर वाले हिस्से की वजह से याद नहीं रखे जाना चाहती, इस वजह से इसके इर्द गिर्द एक दुनिया भी बनाई जाती है, लेकिन उसे इतना जल्दी जल्दी निकाला गया है कि पूरी तरह इन्वेस्ट नहीं हो पाते। जैसे नेहा और अंकित की लव स्टोरी ब्रह्मास्त्र वाली लव स्टोरी की तरह ही फटाफट दौड़ती है। और फिल्म का असली एक्शन शुरू होता है फ्लाइट में। उसे अपने हिस्से का थ्रिलर मिलता है। कुछ हिस्से ग्रीपिंग है। बहुतायत में थ्रिलर फिल्में देखने के बाद आपको आइडिया लग जाता है कि क्या घटने वाला है। डिब्बा खुलेगा तो उसके अंदर क्या निकलेगा, लेकिन वो डिब्बा किस ढंग से खुलेगा ये जानने की आपकी रुचि रहती है। chor nikal ke bhaaga के साथ भी ऐसा ही है। चीजें आपको एक पॉइंट के बाद प्रेडिक्टेबल लगने लगती हैं, मगर फिल्म जिस तरह से उन चीजों तक पहुंचती है उससे आपका इंटरेस्ट बना रहता है। और chor nikal ke bhaaga नई फिल्म नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं दिखाती जो पहले आई थ्रिलर फिल्में ना देख पाई हो, मगर जिस तरह से ये फिल्म आई चीज़ों को पेश करती है वही इसका स्ट्रॉन्ग पॉइंट है। इस मामले में अजय सिंह के डायरेक्शन की बात करनी चाहिए। फिल्म की राइटिंग में कुछ खामियां हैं, मगर उनका निर्देशन एक हद तक उन खामियों पर उनका ध्यान नहीं जाने देता। और इस फिल्म की सबसे बड़ी स्टार है यामी गौतम। ऐसा क्यों, वो आपको फिल्म देखकर पता चलेगा। थ्रिलर फिल्म के बारे में धारणा बनी रहती है कि यहाँ एक्टर्स के लिए ज्यादा कुछ करने को नहीं, लेकिन यामी गौतम के कैरेक्टर को जिस भी परिस्थिति में डाला जाता है वो उसके साथ इंसाफ करती है। और उनके साथ थे सनी कौशल, जिन्होंने अंकित का किरदार निभाया। और सनी को देखकर ऐसा लगता है कि वो अपने ट्रांजैक्शन पीरियड में ही है। एक एक्टर के तौर पर पूरी तरह निखर नहीं पाए। कुछ सीन में वो ओवर ड्रामेटिक भी हो जाते हैं। वही कुछ सीन को देखकर ऐसा लगता है कि वो खुद को ही पीछे खींच रहे हो। शरद केलकर भी फिल्म में हैं, रॉ के अधिकारी बने हैं। छोटा रोल लेकिन याद रह जाते हैं। एकदम नेचुरल काम किया है। इनके अलावा इंद्रनील सेन गुप्ता भी नजर आते हैं। तो chor nikal ke bhaaga एक इंटरटेनिंग फिल्म है, कुछ हिस्सों पर इमोशनल भी है। वो सभी चीजें हैं जो वन टाइम वॉच फिल्म में होनी चाहिए, तो एक बार इस फिल्म को देखा जाना जरूरी है। तो दोस्तों इसी के साथ ये एक्सप्लेनेशन यहीं पर खत्म होता है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और इसी तरह की वीडियोस पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा ताकि आपको इसी तरह के लेटेस्ट और फ्रेश कंटेंट मिलते रहे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।